दोस्तों, जब हमारा बेबी चलना शुरू करता है तो वो पूरे घर में घूम घूम के सब कुछ टच करना चाहता है। बेबी का ये एक्सप्लोरेशन उसकी मेंटल और फिजिकल हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। लेकिन हमारे घर में कुछ ऐसी जगह भी होती हैं जो बच्चों के लिए सेफ नहीं होती, जैसे फर्नीचर के sharp corners, electric sockets, door का फ्रेम और किचन कबर्ड। इस वीडियो में हम जानेंगे कि इन सब जगहों को हम अपने बेबी के लिए सेफ कैसे बनाएं ताकि हमारा बेबी पूरे घर में घूम सके। तो स्टार्ट करते हैं कॉर्नर और एज प्रोटेक्टर से। शार्प कॉर्नर और एजेस को प्रोटेक्ट करने के लिए मार्केट में दो टाइप के कॉर्नर प्रोटेक्टर्स आते हैं। एक होता है फोम वाला और दूसरा होता है सिलिकॉन वाला corner protector. सिलिकॉन प्रोटेक्टर्स काफ़ी स्लीक और ट्रांसपेरेंट होते हैं। इन्हें लगाना काफ़ी आसान होता है। ये देखने में भी ज़्यादा अच्छे लगते हैं, लेकिन लगाने के बाद ये काफ़ी हार्ड हो जाते हैं। और दूसरे होते हैं फोम वाले कॉर्नर प्रोटेक्टर्स। ये सिर्फ दो तीन कलर्स में आते हैं और काफ़ी थिक भी होते हैं। ये देखने में ज़्यादा अच्छे नहीं लगते, बट ये बेबी को ज़्यादा प्रोटेक्शन देते हैं। मुझे पर्सनली फोम वाले कॉर्नर प्रोटेक्टर्स ज़्यादा पसंद है। तो चलिए अब देखते हैं कि इन्हें कैसे इंस्टॉल करना है। ये बहुत ही आसानी से इंस्टॉल हो जाते हैं। सबसे पहले हमें उस जगह जहां प्रोटेक्टर लगाना है उसे अच्छे से साफ कर लेना है। फिर corner protector में जो टू साइडेड टेप लगा हुआ है उसकी ऊपर की लेयर को उतार देना है। फिर हम corner protector को थोड़ा सा ट्विस्ट कर लेंगे, जिससे हम फर्नीचर के कॉर्नर के शार्प एज को प्रोटेक्टर से अलाइन कर पाएं। फिर बस हमको इसको अच्छे से प्रेस कर देना है ताकि ये अच्छे से चिपक जाए। चिपकने के बाद हमें इसको चौबीस घंटे तक छोड़ देना चाहिए ताकि ग्लू ड्राई हो पाए। तो अब बात करते हैं इलेक्ट्रिकल सॉकेट प्रोटेक्टर की। अगर आपका बेबी भी मेरी बेबी की तरह क्यूरियस है और इलेक्ट्रिकल सॉकेट में अपनी छोटी छोटी उंगलियां डालने की कोशिश करती है तो आपको भी एक इलेक्ट्रिकल सॉकेट प्रोटेक्टर ले लेना चाहिए। ये बहुत ही सिंपल होते हैं और ज़्यादा महंगे भी नहीं आते। इनको बस आपको अपने इलेक्ट्रिकल सॉकेट में इंसर्ट कर देना है और आपका काम खत्म। इसे निकालना बच्चों के लिए आसान नहीं होता, बट बड़े लोग इसे आसानी से निकाल सकते हैं। इसलिए इस छोटी सी चीज से आप अपने बेबी की प्रोटेक्शन को बहुत ज़्यादा इम्प्रूव कर सकते हैं। दोस्तों, हम सभी अपना कीमती सामान ड्रॉर्स में रखते हैं। बच्चे इन ड्रॉर्स को बहुत ही आसानी से खोल सकते हैं और हमारे सामान को तोड़ सकते हैं, जिससे उन्हें चोट भी आ सकती है। मार्केट में बहुत सारे child safety locks आते हैं जिन्हें हम किसी भी कैबिनेट या ड्रॉर में लगा सकते हैं और अपने बेबी को और अपने सामान को भी प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं इन्हें कैसे इंस्टॉल करना है। सबसे पहले हमें ये डिसाइड करना होगा कि लॉक को कैसे इंस्टॉल करें कि कैबिनेट इससे लॉक हो जाए। इसके बाद हमको उस एरिया को अच्छे से साफ कर लेना है ताकि हमारा लॉक अच्छे से उस जगह चिपक पाए। फिर हमको टेप की बैकिंग को पील कर लेना है और डिसाइडेड एरिया पर चिपका देना है। याद रखिए कि ग्लू को सूखने में चौबीस घंटे तक का समय लग सकता है। उसके बाद ही हमारा लॉक अपनी फुल स्ट्रेंथ पे काम कर पाएगा। मैंने जो भी सेफ्टी प्रोडक्ट्स इस वीडियो में यूज किए हैं उन सब का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो अब बात करते हैं door hinge guard की, लेकिन उससे पहले दोस्तों मैं अपने चैनल पे पेरेंटिंग और चाइल्ड केयर वीडियोस बनाती रहती हूँ और इनको बनाने के लिए मैं बहुत ही ज़्यादा मेहनत करती हूँ ताकि मैं आपके और आपके नन्हे मुन्नों के लिए बेस्ट कंटेंट बना पाऊँ। मुझे पता है कि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है क्योंकि मेरे चैनल पे सिर्फ ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट व्यूअर्स ने ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है। आप बस एक छोटे से क्लिक से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और मेरे काम को सपोर्ट कर सकते हैं। तो अब चलते हैं अपने टॉपिक की ओर और बात करते हैं door hinge guard की। दोस्तों, मेरी बेबी पूरे घर में घूमती रहती है और कई बार डोर और डोर के फ्रेम के बीच में अपना हाथ भी रख लेती है। ऐसे में कभी गलती से डोर बंद हो जाए तो उसको बहुत ज़्यादा चोट आ सकती है। हो सकता है बचपन में आपको भी कभी ऐसी चोट लगी हो। हमारे बेबी को ऐसी दर्दनाक चोट से बचाने के लिए मार्केट में door hinge guards आते हैं जिसे हम अपने डोर पे लगा सकते हैं, जिससे डोर और डोर के फ्रेम के बीच का गैप कवर हो जाता है। इनको इंस्टॉल करना बहुत ही आसान होता है। सबसे पहले हम डोर और डोर के फ्रेम को अच्छे से साफ कर लेंगे ताकि प्रोटेक्टर का टेप अच्छे से चिपक सके। फिर हम प्रोटेक्टर को डोर फ्रेम पर रख कर देखेंगे कि उसकी इंस्टॉलेशन की बेस्ट पोजीशन क्या होनी चाहिए। हम नीचे से थोड़ी एक दो इंच का गैप भी छोड़ देंगे ताकि वहां धूल मिट्टी इकट्ठा ना हो और घर की सफाई जैसे कि झाड़ू पोछा सही से लग पाए। फिर हम डोर को खोल लेंगे और प्रोटेक्टर के एक साइड की डबल साइडेड टेप को पील करके फ्रेम पर इसको स्ट्रेट लाइन में अच्छे से चिपका देंगे। फिर हम दूसरी साइड की भी डबल साइडेड टेप को पील कर लेंगे और ओपन डोर पर उसको अच्छे से चिपका देंगे और बस हमारा door hinge guard इंस्टॉल हो गया। अगर आप अभी तक इस वीडियो में बने हुए हैं तो आपके लिए एक सेफ्टी टिप। अगर आप फर्स्ट फ्लोर या उससे ऊपर की फ्लोर पे रहते हैं तो आप अपनी बालकनी को चाइल्ड सेफ्टी नेट से कवर करा सकते हैं, क्योंकि ऐसा कई बार हुआ है कि बच्चे बालकनी से गिर गए हैं। बेबी सेफ्टी नेट लगाना थोड़ा एक्सपेंसिव तो होता है, बट ये बच्चे की सेफ्टी के लिए बहुत ज़रूरी है।
तो दोस्तों, इस वीडियो में हमने देखा कि सिर्फ चार चीज़ों से हम अपने घर को अपने बेबी के लिए बहुत ही ज़्यादा सेफ बना सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो में हमने जिन भी प्रोडक्ट्स के बारे में बात की है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much for watching. Bye bye.